हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं Indian coast guard group C की जो वैकेंसी आई है उसका कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, Step by step मैं आपको प्रोसेस बताने वाला हूं। आपको गलती करने से बचना है। काफ़ी लोग यहाँ पे मिस्टेक कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं। कुछ दिन पहले मैंने आपको वीडियो बना के बताया था कि 95 पोस्ट पे जो है Indian coast guard group C का जो है ऑफलाइन मोड में वैकेंसी निकाली गई है। उसका जो डिटेल नोटिफिकेशन नहीं आया था, अब जाके जो है उसका डिटेल नोटिफिकेशन आ चुका है, फॉर्म भी आ चुका है और पूरा बेकायदा नोटिफिकेशन आ चुका है इंडियन कोस्ट गार्ड की ऑफिशियली साइट पे। तो हम इस वीडियो में जानेंगे कि कैसे आपको जो है ऑफलाइन मोड में फॉर्म को भर के भेजना है और फॉर्म भेजते समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने हैं, क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है और जानेंगे कि सबका इसमें Admit Card आता है कि नहीं आता है, क्योंकि काफ़ी लोग यही क्वेश्चन करते हैं कि ऑफलाइन हम अप्लाई करते हैं, Admit Card नहीं आता है। तो आप लोग रूल समझते नहीं है, फॉर्म अप्लाई कर देते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में समझनी है कि सबका Admit Card आएगा कि नहीं आएगा। अगर आप मैट्रिक पास हैं, इसमें कोई भी आपको एप्लीकेशन फ़ी नहीं देना है। सबसे बड़ी बात यही है, आपको जो ऑर्डिनरी पोस्ट है वो भेजने में जितना कॉस्ट है बस वही कॉस्ट है आपका, जो कि 10-12 यही आता है। तो ये मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको फॉर्म को भर के भेजना है, पूरी इन्फॉर्मेशन के साथ एप्लीकेशन फॉर्म कैसे डाउनलोड करनी है, क्या प्रोसेस है, गाइडलाइंस क्या है, Admit Card सबका आएगा कि नहीं आएगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। मतलब ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा, बट आपको इस वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, आपको दूसरा वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये मेरा चैलेंज है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है दिलीप और आप देख रहे हैं DS helping forever YouTube channel. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को फ्रेंड्स लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल पहली बार आए हैं तो लाल वाले बटन दबा के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमेशा नोटिफिकेशन मिलते रहे। चलिए हम आपको बताते हैं पूरी इन्फॉर्मेशन।
सबसे पहले फ्रेंड जानते हैं कि आप जो एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे डाउनलोड करेंगे, फुल नोटिफिकेशन को भी कैसे डाउनलोड करेंगे। सर्च करेंगे गूगल में जाके DS helping forever, इतना आपको सर्च करना है। जैसे आप इतना सर्च करेंगे आपको एक वेबसाइट मिलेगा D S helping forever dot com, इसको आपको ओपन करना है। और यहाँ पे एक बार पेज को जो है रीलोड रिफ्रेश जरूर कर लेंगे ताकि सभी पोस्ट अपडेट हो सके आपके कंप्यूटर में या मोबाइल में। और यहाँ पे आपको जो है ना ऑल डिफेंस जॉब्स का एक सेक्शन मिलेगा, इंडियन कोस्ट गार्ड रिक्रूटमेंट 2021 ग्रुप सी पोस्ट, आप इस पे क्लिक करेंगे और भी कई सारी वैकेंसीज आपको देखने को यहाँ पे मिल जाती है, आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको जो है फुल इंफॉर्मेशन मिल जाती है और यहाँ पे जो है किस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो फायरमैन जो है 10वीं पास के लिए बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, 165 सेंटीमीटर हाइट भी बोली गई है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद से यहाँ पे आपको जो है Download application form का यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, इस क्लिक करेंगे, आपका जो है यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड हो जाता है। और यहाँ पे आपको पेज नंबर 8 में आपको जो है एप्लीकेशन फॉर्म देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पे देखते हैं ये 8 नंबर पेज है और ये आपका 9 नंबर पेज है, जो कि ईडब्ल्यूएस के लिए आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आप जो है 8 और 9 दोनों प्रिंट करेंगे। 9 किन को प्रिंट करना है तो जो ईडब्ल्यूएस से आते हैं उनको प्रिंट करना है 9 नंबर। तो यहाँ पे देख लेंगे।
तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि कैसे आप जो है एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करेंगे, मार्केट से प्रिंट आउट जो है आप एप्लीकेशन फॉर्म को लेते आएंगे। ये देख सकते हैं ये एप्लीकेशन फॉर्म है और बस यही एक पेज का एप्लीकेशन फॉर्म आपको जो है प्रिंट आउट निकालना है और यहाँ पे आपको फोटो चिपका के अपना यहाँ पे साइन कर लेना है।
अब इससे पहले फ्रेंड्स आपको जो है क्या करना है, थोड़ा सा टर्म कंडीशन समझना है, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको भेजना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स भी लगेंगे। देखिए इसमें जो है 95 पोस्ट हैं और जो स्टार्ट हुआ है ग्यारह बारह दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हुआ है। हालांकि जो है जो ऑफिशियल वेबसाइट है इंडियन कोस्ट गार्ड के वो जो है कल आया था, तो इसलिए जो है फॉर्म जो है थोड़ा सा लेट से आप लोग भरना शुरू किए हैं, कोई बात नहीं। इसका लास्ट डेट जो है 31 जनवरी 2022 है, यानी आपको लगभग लगभग 45 दिन का समय आपको मिल रहा है फॉर्म भर के भेजने के। कोई भी आपको फी नहीं जमा करनी है, ऑल इंडिया वैकेंसी, आप किसी भी राज्य से आते हैं तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब हम जानते हैं फ्रेंड्स कि आपको फॉर्म को कैसे भरना है, ये मैं आपको लास्ट में कवर करूंगा कि इसके साथ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करना है। इतना आपको समझ में आ गया। भेजने का जो मेथड है ऑर्डिनरी पोस्ट के द्वारा भेजना है, आपको यही चीज़ समझना है, क्योंकि अगर आप गलती से भेजेंगे दूसरे माध्यम से तो आपका फॉर्म रिजेक्ट होकर रिटर्न आ जाता है। अब देखिए ये आपका जो है एप्लीकेशन फॉर्म है, यहाँ पे सबसे पहले आपको लिखना है कि किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। मैं यहाँ पे भूल गया था, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे फायरमैन के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, पोस्ट अप्लाइड फॉर फायरमैन, ठीक है। अब यहाँ पे आपको अपना फोटो चिप का आपके सिग्नेचर करेंगे, यहाँ पे पोस्ट अप्लाइड फॉर फिर से लिखना है, ये सब चीज़ आप कैपिटल लेटर में ही लिखेंगे। और यहाँ पे name of the applicant capital letter में, ब्लॉक लेटर जिसको बोलते हैं, ये लिख लेंगे अपना पूरा नाम, फिर अपना father's name, date of birth, nationality, आपके बॉडी में विजुअल आइडेंटिफिकेशन मार्क्स छः नंबर में क्या है, दो चीज़ बताना है। जैसे कि मैंने लिखा है अमोल ऑन हेड, मेरे जो है सर पे एक, एक तिल है, तिल का निशान, एक मेरे लेफ्ट थंब में कटा का निशान है। तो आप अपने अकॉर्डिंग क्या है अपने बॉडी में देखेंगे, जो परमानेंट मार्क्स होते हैं वो आपको लिखना है। Whether S C S T O B C general, आपसे कौन से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जो भी आप कैटेगरी से बिलोंग करते हैं अपना कैटेगरी यहाँ लिखेंगे। अब यहाँ पे आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, तो देखिए अगर आप फायरमैन के लिए आवेदन दे रहे हैं तो टेंथ पे भी आप दे सकते हैं या ट्वेल्थ पे भी दे सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आपका जो भी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन यहाँ पे फिल कर सकते हैं, जैसे कि आपका ट्वेल्थ है तो ट्वेल्थ भी लिख सकते हैं, टेंथ है तो टेंथ तक ही आप आवेदन दे सकते हैं। अब उसके बाद से टेंथ की जानकारी भरनी है कि अब कब आपने पास करा है, पासिंग ईयर क्या है, और एग्जामिनेशन पास जैसे टेंथ पास किया है, ट्वेल्थ है यहाँ भर देंगे, फिर आपको ग्रेजुएशन के तो ग्रेजुएशन भी यहाँ पे भर सकते हैं। आईटीआई की है तो आईटीआई भरेंगे, टेंथ के बाद आईटीआई। जैसे कुछ कुछ पोस्ट क्या है ना कि आपको आईटीआई बोला गया, जैसे यहाँ पे आप देखेंगे ना तो यहाँ पे आपको जैसे Engine Driver के लिए बोला गया है कि आपको जो है मैट्रिक पास के साथ साथ आपको जो है टू इयर्स का जो है आपको होना चाहिए, जैसे कि वर्क मतलब होना चाहिए। तो ये चीज़ यहाँ पे जो है बताया गया है। आ, उसी तरह से आप जो है Lascar के लिए आवेदन करेंगे तो आपको मैट्रिक के साथ साथ बोला गया कि टू इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए और उसमें आपको सर्टिफिकेट भी होनी चाहिए किसी भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट के द्वारा, Lascar में डिप्लोमा वगैरह या आईटीआई जो होता है एक साल का। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे जो है समझनी है उसी के अकॉर्डिंग। जैसे मान लीजिए यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ पे जो वैकेंसी है मल्टीटास्किंग स्टाफ, जिसमें आपको तीन पोस्ट हैं, जिसमें रत्नागिरी में दो है और गोवा में एक है। और यहाँ पे आपको जनरल सेंट्रल सर्विस ये बोला गया है। और यहाँ बोला गया कि आपको दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए ऑफिस अटेंडेंट का, और मैट्रिकुलेशन पास होने चाहिए, अठारह सत्ताईस वर्ष आपकी एज होनी चाहिए। तो ये एक्सपीरियंस भी आप क्या करेंगे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है भरेंगे, जो कि यहाँ पे बोला गया। अब वही देखिए यहाँ पे अनस्किल्ड लेबरर के लिए बोला गया कि मैट्रिक पास होना चाहिए, या बोला गया है या कि आईटीआई भी आपके पास होना चाहिए, मतलब दोनों में से कोई है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो इसी के अकॉर्डिंग क्या करेंगे आप यहाँ पे क्वालिफिकेशन को भरेंगे। इतना क्लियर हो गया होगा। नाइन नंबर में एक्सपीरियंस है तो एन ए लिख देंगे, या नहीं है तो नो भी कर सकते हैं। अगर है तो जरूर अपना एक्सपीरियंस को अटैच करेंगे ताकि आपका प्रीफरेंस ज़्यादा बनेगा सिलेक्शन में। अब यहाँ पे दसवीं नंबर में मैरिटल स्टेटस, मैरिड है कि अनमैरिड, मैरिड तो मैरिड करेगा, अनमैरिड तो अनमैरिड करेंगे। आपका जो है कम्युनिकेशन विथ पिन कोड, आपका कम्युनिकेशन एड्रेस क्या है, उसके बाद से परमानेंट एड्रेस क्या है, पिन कोड के साथ भरेंगे। देखिए थोड़ा सा यहाँ पे आपको स्पेस कम मिलेगा तो आप थोड़ा छोटे में लिख के और नीचे के भी एक लाइन को यहाँ पे यूज कर सकते हैं। इसको थोड़ा और ऊपर करके बड़ा एड्रेस है तो आप यहाँ पे कवर करेंगे थोड़ा सा छोटा लिख के अच्छे से हैंड राइटिंग करके। मेरा हैंड राइटिंग पे मत जाइएगा फ्रेंड्स, थोड़ा सा मेरा हैंड राइटिंग जो है ख़राब है। अब यहाँ पे बोला गया है कॉन्टैक्ट नंबर, मोबाइल नंबर, मतलब email ID number, mobile number, इस तरह से पहले ईमेल नंबर लिखेंगे, फिर एंड में करके इस तरह से अपना मोबाइल नंबर इस तरह से लिख देंगे। डिक्लेरेशन में यहाँ पे आपको अपना लेफ्ट थंब इंप्रेशन यहाँ पे क्या करना है लगा देना, मैंने लगाया नहीं, आप लगा लीजिएगा। फिर अपना प्लेस और डेट लिख देंगे, कहाँ से आप फॉर्म को भर रहे हैं, भेज रहे हैं, और आपका डेट क्या है, अपना सिग्नेचर यहाँ पे कर लेंगे। इतना फॉर्म आपको फ्रेंड जो है क्या करना है, भरना है। अब इसके साथ क्या क्या डॉक्यूमेंट्स को अटैच करेंगे, तो देखिए अपना क्वालिफिकेशन, जैसे मान लीजिए आप टेंथ क्लास के लिए आवेदन दे रहे हैं तो टेंथ क्लास का जो है सर्टिफिकेट मार्कशीट आप अटैच करेंगे, फोटो कॉपी करके भेजना है, ओरिजिनल नहीं भेजना है, और नीचे में अपना साइन करना। जैसे मान लीजिए सपोज ये आपका जो है मार्कशीट है, आपने इसका फोटो कॉपी करा लिया, नीचे में आप जो अपना साइन मार लेंगे तो वो हो जाएगा सेल्फ अटेस्टेड, तो इसको सेल्फ अटेस्टेड बोलते हैं। उसके बाद से experience certificate it if available, अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो उसको लगाएंगे, नहीं है तो इसे छोड़ देंगे, मैंडेटरी नहीं है। पीआरसी, ठीक है ना, ये होता है आपका रेसिडेंशियल प्रूफ सर्टिफिकेट, ठीक है ना, प्रूफ ऑफ रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, आपका जो है निवास जिसको बोलते हैं, आप इतना समझ लीजिए, निवास, निवास सर्टिफिकेट आपको क्या करना है, भेजना है। कास्ट सर्टिफिकेट, अभी फिलहाल जो आप कास्ट सर्टिफिकेट बनवाए हैं, E W S, O B C, S C, S T है, तो आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट जो है भेजना है। जब आपका सिलेक्शन के समय रिटर्न एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा, उस समय आपको जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो बनता है ना, वो वाला अपना कास्ट सर्टिफिकेट को बनवाएंगे। फिलहाल आपके पास जो है वो आप इस कास्ट सर्टिफिकेट के माध्यम से भेजेंगे फॉर्म को। अब यहाँ पे एज प्रूफ, एज प्रूफ में जो है आप अपना आधार कार्ड या आपके पास एज सर्टिफिकेट है तो वो चीज़ आप यहाँ पे अटैच करेंगे, ठीक है। और एक्स्ट्रा में आप अपना आधार कार्ड जरूर अटैच करेंगे, जो भी ऑल डॉक्यूमेंट्स है उसको सेल्फ अटैच करके ही भेजना है, फोटो कॉपी करके, ठीक है ना, फोटो कॉपी ही आपको भेजना है, ये नहीं कि आप जो है ओरिजिनल भेज दिए।
इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे आप इतना समझ गए, सबको क्या करेंगे, फोटोकॉपी करके सेल्फ अटेस्टेड करके और जो है इसके साथ, इसके साथ उसको अटैच करेंगे। इस तरह से इसको अच्छे से मोड़ेंगे और मोड़ने के बाद इसी के साथ जो है आप इस लिफाफे के अंदर रखेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ये लिफाफा है और इसके साथ आपको जो भी डॉक्यूमेंट्स मैंने बताया वो डॉक्यूमेंट्स आप क्या करेंगे, इसके अंदर में रखेंगे। अब जो भेजने का एड्रेस है उसको आपको थोड़ा सा समझना होगा क्योंकि इसमें एड्रेस बहुत सारा है। देखिए समझिएगा अच्छे से क्योंकि आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे भेजने वाला जो एड्रेस है। ये देखिए, ये जो बोला गया है ना कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन अगर कोई है तो उनको जो है ये सर्टिफिकेट इसी मतलब माध्यम में, जैसे मान लीजिए सर्टिफिकेट नंबर, डेट और सिग्नेचर सील ऑफ, ये सब मतलब इसी फॉर्मेट जो है उनको ई डब्ल्यू एस बनवाना है। ये फॉर्मेट दिया गया annexure two specially E W S category के लिए। अगर वो ई डब्ल्यू एस से आते हैं तो इसी फॉर्मेट में जो अपना ओरिजिनल सर्टिफिकेट को बनवाएंगे ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, और उसी को प्रोड्यूस करना है जब आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है ना। Produce by the economically weaker section income and asset certificate, तो इसको भी आप बनवा के इसके साथ अटैच कर लेंगे। अगर आप ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट से मतलब आते हैं तो ई डब्ल्यू एस से आते हैं तो इस तरह के फॉर्मेट में आपको बनवाना है और आपका कुछ भी फॉर्मेट हो सकता है, लेकिन ये सब मैटर आपको मेंशन होने चाहिए उस सर्टिफिकेट में, ठीक है। ये फॉर्मेट बताया गया है। अब देखिए यहाँ पे भेजने का एड्रेस सबसे ज़्यादा लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। मैंने यहाँ पे देखिए क्या भरा है, सबसे ऊपर में लिफाफे के ऊपर लिखना है application for the post of fireman, इतना आप लिख लीजिएगा, कोई डाउट नहीं। ये चीज़ लिखने से पहले आपको ये कंफर्म करना होगा कि मैं जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहा हूँ उसका कहाँ पे वैकेंसी है। जैसे मान लीजिए मैं ये दिखाता हूँ, देखिए Engine Driver का जो वैकेंसी है आपको पाँच है और कहाँ कहाँ है, मुंबई में है, मुरुड जनी जीरा में है और कोची में है। तो अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं ना तो आप इन्हीं तीनों एड्रेस पे भेजेंगे, समझ रहे हैं ना, क्योंकि इन्हीं तीनों एड्रेस पे इस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अगर आप इसके लिए आवेदन देना चाहते हैं तो मुंबई है और मुरुड जंजीरा है। अगर आप फायरमैन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जो फायरमैन की वैकेंसी है वो आपको इस एड्रेस पे आपको देखने को मिलेगी। फायरमैन की जो पोस्ट है उसमें आपको रत्नागिरी देखने को मिलेगा और एक आपको दमन मिलेगा। अब देखिए नीचे में यहाँ पे बोला गया कि 31 जनवरी 2022 तक आप जो फॉर्म को भेज सकते हैं, लेकिन जहाँ पे जिसका सीट है वहीं पे आपको भेजना है। जैसे ये जो है जंजीरा के लिए है, देख रहे हैं यहाँ पे, और ये आपका एड्रेस जो है रत्नागिरी के लिए। अगर कोई फायरमैन के लिए आवेदन दे रहा है तो वो इसी पे आवेदन करेगा, रत्नागिरी पे भेजेगा, आ नहीं तो दमन का एड्रेस आपको मिल जाएगा। नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करेंगे तो दमन का आपको देखिए ये एड्रेस है, देख रहे हैं ना, ये दमन। अगर कोई दूसरे पोस्ट के लिए आवेदन कर रहा है तो कावारती, उसके वजह से गोवा और कोची। तो इस एड्रेस पे आपको सबसे पहले कंफर्म करना है, नोटिफिकेशन देखना है कि आप कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं और उस पोस्ट में कहाँ पे सीट है, उस वहीं पे आपको भेजना है। देख रहे हैं ना, जैसे मान लीजिए आप जो है मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए आवेदन देना चाह रहे हैं तो रत्नागिरी में दो पोस्ट है, गोवा में एक है, तो रत्नागिरी वाले ही एड्रेस पे भेजेंगे। और रत्नागिरी का एड्रेस कहाँ मिलेगा आपको, तो इसी नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे कावारती, गोवा, कोची, दमन, और यहाँ पे आपको एक और मैंने रखा था ये वाला, देखिए रत्नागिरी और यहाँ पे मुरुड जंजीरा।
तो समझ में आ गया कि किस एड्रेस से भेजना है। तो मैं यहाँ पे जो है महाराष्ट्र रत्नागिरी के लिए आवेदन कर रहा हूँ पोस्ट फायरमैन के लिए। तो ये एड्रेस आपको इस तरह से जो है कंफर्म करना है नोटिफिकेशन को पढ़ के, और उस पर आपको जो है भेज देना है। तो ये पूरा प्रोसेस है आपको भेजने का, और आपको ऑर्डिनरी पोस्ट से ही भेजना है। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, अगर आप किसी दूसरे माध्यम से भेजते हैं, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको जो है ये बाई ऑर्डिनरी पोस्ट ही केवल जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है अगर आप application sent by post office, register post office या कुरियर विल नॉट बी, मतलब आपको रिटर्न कर दिया जाएगा, मतलब ये कि एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे अगर आप स्पीड पोस्ट भेजते हैं या रजिस्टर पोस्ट से भेजते हैं या कुरियर से भेजते हैं। बिल्कुल आपको ऑर्डिनरी, जिसको साधारण डाक बोलते हैं, उसके माध्यम से आपको जो है इसको भेजना है। तो इतना आपको क्लियर हो गया। अब देखिए यहाँ पे बोला गया आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है। देखिए इसमें साफ साफ बताया गया सिलेक्शन प्रोसेस जो होगा आपका रिटर्न, जो रिटर्न होगा उसमें मेरिट जो बनेगा उसके बेस पे, लेकिन Admit Card क्या इसमें सबका आएगा कि नहीं आएगा, ये चीज़ आपको समझना है। तो बोला गया यहाँ पे कि अगर लार्ज नंबर ऑफ एप्लीकेशन आते हैं, मतलब ज़्यादा कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई करते हैं, तो फिर ये लोग क्या करेंगे, स्क्रीनिंग कर देंगे एप्लीकेशन का। मतलब ये कि जिनका सबसे ज़्यादा परसेंटेज है क्वालिफिकेशन में, एसेंशियल जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है उनका स्क्रीनिंग होगा। जैसे मान लीजिए अस्सी परसेंट का सबसे ज़्यादा है तो अस्सी परसेंट वालों को जो है वो रिटन एग्जाम के लिए बुलाएंगे, नब्बे परसेंट वालों को, मतलब मैक्सिमम जो ऑब्टेंड मार्क है उस बेस पे ये लोग स्क्रीनिंग करके पहले छांट लेंगे सबका एप्लीकेशन, फिर उसको जो है रिटर्न एग्जाम के लिए बुलाएंगे। अगर ज़्यादा अटेम्प्ट नहीं, मतलब ज़्यादा लोग नहीं आवेदन करते हैं तो उनको डायरेक्टली जो है Admit Card मतलब जारी करके उनको जो है क्या किया जाता है, रिटर्न एग्जाम के लिए बुलाया जाता है। उसके बाद से आपका रिटर्न टेस्ट होता है, फिर आपका ट्रेड या स्किल टेस्ट होता है और आपका सिलेक्शन कर लेता है। तो यहाँ पे आपका चांस बनते हैं फ्रेंड्स कि आपका जो है सबका Admit Card यहाँ पे आएगा, नहीं भी इसमें पॉसिबिलिटी है आपका सबका Admit Card आने का। तो दोनों कंडीशन है, अगर वो लोग स्क्रीनिंग करेंगे तो जिनका कम मार्क्स है उनका बिल्कुल छट जाएगा, अगर वो लोग स्क्रीनिंग नहीं करेंगे तो उनका सबका जो है Admit Card यहाँ पे वो लोग सेंड करेंगे इस एग्जाम में अपीयर होने के लिए। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप लोग समझ गए होंगे कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, क्या प्रोसेस है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, ये आप एक बार देख लीजिएगा। मैं एक बार और यहाँ पे लिख देता हूँ एक चीज़ और मैंने यहाँ पे छोड़ दिया था, आधार कार्ड, ये आप यहाँ पे देख लेंगे। ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करने हैं फोटोकॉपी के साथ सेल्फ अटेस्टेड करके, ऑर्डिनरी पोस्ट से भेजेंगे। लास्ट डेट यहाँ पे देख लेंगे और नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा। बाकी इन्फॉर्मेशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा फ्रेंड्स। अगर आपको नहीं समझ में आती तो बार बार वीडियो को आप देख सकते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए जाए तो और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।